इंसान गलतियों का पुतला होता है और इंसान गलतियां करता ही रहता है अपने फिल्मी करियर की बात करें तो एक्टर्स अलग-अलग फिल्में पकड़ते हैं अलग-अलग फिल्में छोड़ देते हैं कुछ फिल्में जो वो छोड़ते हैं उसके लिए उनको मलाल भी होता है क्योंकि वो फिल्में कही न कहीं सुपर डुपर हिट हो जाती है या फिर वो कैरेक्टर जहन में बच जाता है तो ऐसे में दोस्तो आपको बताना चाहता हूँ कि रितिक रोशन सहाब ने कौन कौन सी फिल्में छोड़ कर कहीं न कहीं गलतियां करी है और साथी साथ अगर बताना चाहूँ तो ये कैरेक्टर अगर रितिक सर करते तो आज उनकी जिंदगी का जो ग्राफ बड़ा है प्रोफेशनली वो एक अलग हो जाता बात करें उन फिल्मों की बारे में तो सबसे पहले स्वागत है आप सभी का आपकी फेवरिट चैनल में रितिक रोशन, ग्रीग गॉड अक्टिंग जिने बहुत अच्छी तरीके से आती है रितिक रोशन तर की बात करों दोस्तों तो फिल्म में अगर बात करें उनकी तो उनकी धमाकेदार एंट्री होती है कहोना प्यार है से कहोना प्यार है के बाद दोस्तों फिर कभी खुशी कभी गम फिर उसके अतकोई मिल गया जोधा अगबर धूम धूमटू और बहुत सारी अन्यूशल टेस्ट की फिल्में आती हैं लेकिन इन फिल्मों के बावजूद मतलब कि कहोना प्यार है से सूपर 30 के बावजूद रितिक सर ने दोस्तों कुछ-कुछ ऐसी फिल्म में छोड़ दी हैं जिसके लिए अभी थोड़ा सा मलाल करते होंगे कि यार काश मैं वो कर ले ता फिल्म तो कितना जादा मज़ेदार चलिए, बात करते हैं सबसे फेहले, मैं थोड़ा सा पास्ट में जाना चाहूंगा और लेकर आता हूँ कि रितिक सर ने कॉंसी फिल्म छोड़ी, तो बो है पहली फिल्म जिसके बाद करना चाहता हूँ वो है, दिल चाहता है दिल चाहता है आमेर खान सर थे इसमें दोस्तों अमेर खान, सेफली खान और अक्षे खाना इस फिल्म को फरहान अक्तने बनायता दोस्तों और यह फिल्म दर्शकों के बीच में सुपर हिट हो गई थी यंग्स्टर स्पेशलिस से इंस्पारड हुए थे गोवा के ट्रिप्स बनने लगे थे दोस्तों और इसके बाद अगर देखा जाए तो कहीं न कहीं आमिर खान का वो जो गोटी स्टाइल था जो कि मैंने भी रखा है वो भी कॉपी होने रग गया था मतलब कि इंस्पारड हो होने लग गये थे लोग तो ऐसे में दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो रितिक रोशन को अक्षे खना जी के क्यरेक्टर के लिए जो है अप्रोच किया जाता है उन्हें बोला जाता है लेकिन रितिक रोशन उस वक्त तयार नहीं थे कि वह सेकंड लीग परफॉर्म करें क् देखा जाए तो पहले जो में लीड थे वो कही न कहीं आमिर खान सहाब ही थे तो ऐसे में उन्हें कहीं न कहीं यह पसंद नहीं आई इस चोरी और उन्होंने कहा कि मेरे पास अभी वक्त नहीं है दूसरी जो फिल्म में बात करना चाहता हूं दोस्तों वो मैं हुना कहना च जायत खान की अगर मैं बात करो तो वो शारु खान जिके भाई का चोटे भाई का चारेक्टर निबाते हैं राम और लक्षमन की जोडिय Ooh दोस्तों लगी का जो इसा काम किया है मैं अल्रेड हो आ आगे बढ़ता हूं दोस्तों तो बात करते हैं एक फिल्म आती है रंगदे बसंती रंगदे बसंती की जो बात है दोस्तों वो आज तक हमारे जहन में हैं हम सब आज तक उस फिल्म को याद रखते हैं और प्लस उसमें जो एक फ्रेशनेस थी जब भी आप उस फिल्म को देग को in fact आमिर खान खुद इस script को लेकर रितिक रौशन के पास गए थे लेकिन यहां पर रितिक रौशन ने बोल दिया कि मैं आमिर खान जब इसमें में लीड है तो मैं यहां पर में लीड ही करना चाहूंगा मैं इस तरीके से second लीड नहीं कर सकता और रितिक रौशन नहीं फिल पुर्दी वेल दोस्तों आज तक शायद रितिक रौशन इस बात को लेकर पच्थाते होंगे कहीं नहीं यह सोचते होंगे कि यार मुझे रंग देवसंदी कर लेनी चाहिए थी क्यूंकि उसमें सारे ही character दमदार थे सभी character ने एक बहतरीन तरीके से काम किया था और उसके उन सब characters की किसमत एकदम से चमक गए थी आगे बात करते हैं दोस्तों जो फिल्म है वो है आशुतोष गोवारीकर की फिल्म स्वादेश स्वादेश फिल्म अगर आपको याद होगा तो इसमें शारुक खान ने जबर्दस अभी नहीं किया था लेकिन शारुक सर से पहले ये काम दिया गया था रितिक रोशन को प्रितिक रोशन ने फिल्म करने से मना कर दिया उन्हें पसंद नहीं आयी थि और उनके पास डेट्स इशू भी थे तो जिसके चक्र में उन्होंने फिल्म को reject कर दिया और ये जूली में आगे दी शारुक खान के और आज भी हम शारुक खान साहब के best work में से एक स्वदेश फिल्म को कहते हैं दोस्तों आगे चलते हैं तो बात करते हैं बंटी और बबली का बंटी और बबली यश्राज की तरफ से फिल्म आती है शाद अली इस फिल्म के डिरेक्टर थे रानिमकर जी अभिशेक बच्चन इसमें बहुत ही amazing characters में थे लेकिन आपको बताना चाओगा कि अभिशेक बच्चन से पहले ये किरदार रितिक रोशन को गया था और रितिक रोशन ने मना कर दिया क्योंकि उनको थोड़ा सा जचा नहीं ठगस पे फिल्म है ये और प्लस कहीं ना कहीं एक अलग तरीके का रिस्क था इस तरीके की फिल्मों में काम करने का तो रितिक रोशन ने इसमें काम करने से मना कर दिया चली ये तो हुई Bollywood की फिल्मों की बार, लेकिन ऐसी भी फिल्में हैं Hollywood की जो की Ritik Roshan साहब ने छोड़ दी, वो है Fast and Furious, अगर सब कुछ सही होता, अगर Ritik Roshan Hollywood फिल्में काम करने के लिए हां कह दे दे, तो आज हम Fast and Furious सीरीज में Ritik Roshan को देखते, आपको बताना चाह होगे थे, उन्होंने ये डिसाइड किया, कि Ritik Roshan को हम अपनी Fast and Furious में, बिल्कुल विदाउट एनी ओडिशन, आप उन्हें सेलेक्ट कर लेंगे, लेकिन Ritik Roshan ने यहां पर इस बात का हवाला दिया, कि वो अभी अपनी Home Production कृष की शूटिंग कर रहे हैं, जिसकी वज अब दोस्तों यहां पर बताना चाहूँगा, एक एक एक्टर की ऐसी जगह होती है, जो कि Indian आक्टर निभा सकते हैं, तो वो यहां पर Ritik Roshan को कास्ट करना चाहते थे, बट Ritik Roshan ने उस समय जल्दी decision नहीं लिया, और उन्होंने Hollywood फिल्म को अलविदा कह दिया, लेकिन आपको बताना चाहूँगा, यह जो Hollywood फिल्म थी, Pink Panther 2, यह भी super duper hit गए थी, अपने Hollywood circuit में, so yes, दोस्तों, Ritik Roshan सोचते होंगे, कि यार मैंने फिल्में टर्न डाउन कर दी, मुझे शाय दिन को कर लेना चाहता, तो आज एक अलग माहल होता, लेकिन yes, आज के माहल की बात क का आज एक अलग माहल है, Greek God है वो, Bollywood के one of the best actors में से है, आपको क्या कहना है दोस्तों, क्या रितिक सर को ये फिल्में करनी चाहिए थी, या नहीं करनी चाहिए थी, उनका decision उस वक्त का, कहीं जल्दी बाजी में लगा आपको, या फिर सही लगा, comment section आपका है, जरूर बता रहिएगा, बने रहिए चैनल के साथ, क्योंकि राहूल गोष्ट तो इसी तरीके की चट पड़ी बाते हैं, आप लोगों को बताता रहेगा,